सब्सक्राइब कीजिए डिजी कोईशिक चैनल को और पेल आइकन को दबा दीजिए सबसे पहले लेटेस्ट टेक्नोलोजी वीडियो देख दिखे लिए कोईशिक चैनल दोस्तो फ्राइडए है और नियू मीवाई 9 ग्लोबल बीटरॉम का विकली अपडेट आ गया है और आज का अपडेट थोड़ा सा डिले है एनिवेज दोस्तो यह अपडेट का नाम है मीवाई 9 7.9.15 ग्लोबल बीटरॉम विकली अपडेट तो चलिए दोस्त तो मैं हो कोईशिक तो चलिए वीडियो शुरू करते है तो दोस्तो सबसे पहले आज का अपडेट में यहापे पीच ब्लोसम और एसफर्ट थीम को और अच्छा से ऑप्टिमाईज किया गया है और उसके साथ साथी 90 निव थीम्स, 94 निव ओल्पेपर्स और 58 निव रिंग अच्छी का अपडेट में फिक्स कर दिया गया है यहापे। ऑद दूस्तों और एक बग्शा के मेरा एप में कोई-कोई फोटो कैप्चर करने के बाद जब हम फोटो को देखते थे तो ब्राइटनेस फूल हो जाता था और कभी-खभी कैमेरा एप का अंदर ही ब्राइटन फूल हो जाता था तो दोस्तो पिक्चर ओवर एक्सपोश लगता था तो दोस्तो ये जो बग था कैमेरा एप में इसको भी आज का अप्टेट में फिक्स कर दिया गया है उसके बाद दोस्तो रीमोट आप में फोकसिंग को लेकर एक बग था कभी-गभी रीमोट आप पिछले कुछ दिनों से बहुत सरे बाग था मीवाई का डिफल्ट स्कैनर एप प्रोपालली काम नहीं करता था जो कि कभी-कभी फोर्स टॉफ हो जाता था लैग आ जाता था तो इस तरह का जो भी बाग था स्कैनर एप में तो ये सब इसूज को अभी फिक्स कर दिया गया है उसके बाद दोस्तो पिछले कुछ दिनों से मैं एक चीज़ नोटिस किया था रेट्बी नोट 4 में जो कि चार्जिंग को लेकर कुछ इसूज था 18-20 वर्सें चार्जिंग के बाद कभी-कभी चार्जिंग रूप जाता था और बैटरी वैकप भी बहुत ही जादा खरा दोस्तो फाइनली इस बार का अपडेट में ओपीसियली एक न्यूफ फीचर्स के बारे में मेंशिन किया गया है जो कि अब बटन अन गिस्टर सॉटकट का सेटिंग दोस्तो यह जो न्यूफ फीचर्स है इसके लिए सेटिंग में पिछले अपडेट में ऑप्शन आ गया अभी भी अगर आप ओल्ड अपडेट में है तो आप चेक कर सकते है जैसे कि कुछ-कुछ न्यूफ गिस्टर्स और सॉटकट का फीचर्स यह अपडेट के बिना भी काम करेगा जैसे कि रिसेंट बटम और वोल्यूम डाउन बटम यह दोनों बटम को एक साथ लॉंग प्र करके रखेंगे तो आप टॉर्च को भी अउन कर सकते हैं तो यह सब फीचर्स पहले से ही मीवाई 9 में था बाट ऑफिशियली यह सब फीचर्स के बारे में नहीं बताया गया था क्योंकि बहुत ही ज्यादा बग्स था यह सब गिस्टर्स का फीचर्स टेस्टिंग मून में रखेंगे तो आप यहां पर देख सकते हैं यहां पर किया प्यान गिस्टर्स का नाम के आपको एक ऑफ्शिन मिल जाएगा और यहां पर अपना हिसाब से अलग-अलग बटन के साथ कॉंट्स को कॉन्फिचर कर सकते हैं उसके बाद दोस्तों यहां पर नेवीचर्स बटम क उसको आप right side में रख सकते हैं और यहाँ पर और एक option है जो कि आप automatically disable navigation button यह option को use करके आप कोई भी selected app में navigation button को disable कर सकते हैं और कोई भी navigation button में अगर आप double tap करेंगे तो navigation button again re-enable हो जाएगा काफी अच्छा features है अभी आप दोस्तों gisters का मदद से और भी easily unfast operate कर पाएंगे उसके बाद दोस्तों fingerpin sensor maximum times properly काम नहीं करता था हाला कि उसको पिछले update में fix कर दिया गया था लेकिन उसके बाद भी दोस्तों fingerpin को अच्छा से recognize नहीं कर पाता था दोस्तों अभी भी जिसको smooth recognition बोलता है ऐसा नहीं है अभी भी कभी-कभी failed आ जाता है लेकिन पहले से optimization slightly better है तो दोस्तों यह था MIUI 9 7.9.15 ग्लोबल वीटराम weekly update का full change log अगर आप MIUI 9 ग्लोबल वीटराम का user है तो आपको यह update ot update का through updater app में मिल जाएगा और वीडियो का description में भी आपको यह update का download link मिल जाएगा और आप वहाँ से भी यह update को डाउनलोड करके मैनुआली अपडेटर app का through install कर सकते है अगर अभ MIUI 9 का वीटराम user है तो और अगर अभी था कभ MIUI 8 का stable RAM में है और आप चाते है MIUI 9 ग्लोबल वीटराम को install करने के लिए बीना bootloader unlock किये तो उसके लिए मैं अरेड़ी एक easy process में step by step guide में वीडियो बना चुका हो आप वो वीडियो देख सकते है आपको right side में i button पे link मिल जाएगा तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को like and share भी कीजिएगा और आप चाहे तो मेरा चैनल को subscribe भी कर सकते है so once again this is Koshik here and see you in the next one thank you guys thanks a lot for watching bye